पर दूसरे पासे देखिए तो रिजल्ट बड़े ही वदिया आ रहे ने सो स्टूडेंट अले सोच रहे हैं आसी रुकिये याँ प्लाई कार देए सो असी ज़रूर स्टूडेंट्स नूँ सही टांगनल गाइड करना चाहांगे ताके तुसी अपना टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना करो तो आड़ी अगर ड्रीम डेस्टिनेशन कैनेडा है ता तो आनू सही डिसीजन की लाना चाही दा ए वीडियो वेक के तो आनू बहुत चीज़ां क्लियर होन वालिया ने स्वागते जी सारे अंदा मैं हां हर्जोत कौर और कैनेडा स्टरी वीजा नो लेके ऐज खास गलना खास जानकारी तो आड़नाल सांजी करन जारे ने क्रेटिव फुचर कंजलेंजा तो वीजा एक्सपर्ट गुरप्रीत कौर जी साड़नाल ने बहुत बहुत स्वागत है जी सार्शी काल जी जो भी ए मसला शेड़े है दो मुलकांदे वेच इननों लेके थोड़ा जा स्टूडेट जेड़ा साड़ा इस टाइम डी मोटिवेट होया है बट मैं कहूँगी कि एहो जी कोई भी शिक्सपर्वाइशन ने है कि तो आनों डी मोटिवेट होना दी जुरूर अटा जाता अनों स्टैप बैक लेन दी जुरूर अता तो किसे भी तरीक हिनवा कोई भी होज या मेरे कुल कोई भी हमें दा पॉइंट आया हुंदा ते मैं जुरूर तो आडे ना डिस्कस कर दी कि इस टाइम आपा कैनेडा नहीं अप्लाई करांगे क्योंकि आसी रिपर्जेंट कर दे हैं 5-6 कंट्रीज नूँ ते आसी किसे भी कंट्री नूँ तो आडे सामने जो रिपर्जेंट करांगे सानू आटोमेटिकली बिजनस आना है जह को साध्यक्ल ऐहोजी इन्फोर्मेशन होएं ते आसी बिल्कुल तो आनूँ क्लियर ली दसी है कि नहीं बच्चे नोथे नहीं जाना चाहिदा मौल करा है जान कुछ है जान दो मुलकां देवेच चीज़ां हो चुकी है कि बच्चान ओथे ट्रैबल नहीं करना चाहिए बट एह हुजी कोई भी सिच्टूएशन ही नहीं है जे देते मैं गाल करा जा मैं बच्चान वे देते कमा कि कोई उत्थो नी गौवर्मेंट वलो रोक लाई ज आ सक दिया जा गौवर्मेंट वलो रोक लाई जा रही है आप एक चीज ते आंदे वेच रखिए कि इस टाइम रिजल्ट किने फास्ट हो इने वीजा स किनने ग्रांट हो रहे हैं वीजा रेशो किनी वाद रही है इट मींज किते ना किते ओ कंट्री साथे स्टूडेंट न कंट्री दे नाल ताल मेल सही रखना उनना देले बहुत इंपोर्टेंट आ उत्थों दी अर्थविवस्ता नो जे मैं आपा त्यांच रखिये ते ओहो गड़बडा साग दियो ना दियो ना दे वार बार जेडे डिसीजन जेडे ओना दे जेडे भी उते गाल बात हो रही ह विच ही गलना बात हो रही है ने कोई भी साड़े फेवर तो बार गाल नहीं हो रही है इस करके किसे भी तरांदी कब्राट पैदा करन दी स्टूडेंट नो जुरूरत नहीं है अपलाई करो टाइम करो और सॉरी मैं इंटेक जेडा है ओ बच्चा ले ओपन हो चुक्या है ते मैं इंटेक ले भी बच्चे अपनी अड्मिशन्स पुट अन कर सकते हैं जी यानि अपा इते हुन देख रहे हैं कि जनवरी इंटेक जड़ा ओल्मोस्ट फुल हो चुक्या है यानि कोई गुंजाईश यह थे नजर नहीं आ रही है जेड़े स्टूडेंट अपलाई कर बारे सोच रहे हैं उन्हानों सिद्धा मैं इंटेक ते फोकस करना चाहिए बिल्कुल हर्जोजी जनवरी इंटेक इस टाइम अप्रॉक्स फुल हो चुक्या है बहुत रेर हा कि बच्चा मेरे को लावे थे कोई सीट कैंसल होई हो थे मैं बच्चे नो दे सका बट मैं टेक तो ते ए चीजा आपा त्यांच रखिनी हैं दूसरी गल है कि जेनियां रिफ्यूजल सारी है कैनेड़ा दियां ओ ए वी रीजन है जेड़े बच्चे ट्विशन फीस अपनी पे नहीं कर रहे हैं जान ना पे करना चलो एक मुद्दा है बट अपनी ट्विशन फीस दे खान दा खर्चा ते एक साल दी ट्विशन फीस दी प्लांड है तो अडिकोल ते ओ प्रोपर त्रीके ना दाओ ओ भी रिफ्यूजल दा किते ना किते तो अड़ा रीजन बन रहे हैं फाइनांस नो लेके एक ओना दी इंक्वारी ओना दे ब्रेंद दे वेच क्लियर नहीं हो पा रही तो चीजनों क्लियर कर दे हुए एनी की मैं जी आइसी करा देता मेरा कंसल्टन केंदा सी गा जी तो अनू ट्विशन फीस आफ्टर वीजा पे करनी है ठीक है आफ्टर वीजा पे करनी है एसो पी दे विच मैंचन करो कि मेरे काउंट दे वेचे एननी फंडिंग प फीसर दे सामने एक clarity हो जूँगे एक clear हो जूँगे तुसी transparent हो जूँगे कि बच्चे दे मान दे विच कोई है हो जा सवाल नहीं है जा अन जैनूरन बच्चा नहीं है बच्चा वाकी होते जाके study करना चाहूंदा है जैनूरन student है उन्हों एक जिम्मेवारी दा पता है एक responsibility दा पता है कि मैं अपनी tuition fees pay करनी है ते reason एमें दे छोटे छोटे reasons करके कुछ बचे नहीं है refusal सारिया ने बट visa ratio बहुत अच्छी है गैने डा दी तुसी apply कर सकते हो ठीक है बिल्कुल जिते आप visa success ratio दी गल कर रहे हैं गुरप्री जी यह थे SDS non-SDS दो मादे अच्चे visa दे लई बनिया है एक average students दे लई है एक जड़े साथ smart students ने उना दे लई है categories ने मैं non-SDS category दी वी उननी ही गाल कर दी है जिननी SDS category दी कर दी है ते non-SDS category जबी बच्चे हैं दे visa grant हो रहे ने बट असी थोड़ी जी अपनी responsibility हो दे विच बाद लेने है कि SDS वाले rule and regulations नो follow कर दे ह होए वीजा अप्लाई कर दे हैं तो दे थू ही एसी वीजा grant कराने है तुसी बिल्कुल social page दे उत्ते साथे देख लो SDS category दा में भी एसी वीजा किते ना पोस्ट किता होए पर non-SDS category दे जिनने भी एसी वीजा ग्रांट कराए ने मेरे सारे social accounts ने जिते उते तुसी वेख सा दे ने पै होए ने ते इस करके SDS non-SDS category दोनों category साड़े लई ने दोनों category चे तुसी अप्लाई कर सकते हो जी बिल्कुल सो खुले मौके खुली options अडिकॉल available ने सो students जड़े हले सिर्फ वेख रहे ने थोड़ा time देख लिए ऐसी फिर अप्लाई करन बारे सोचांगे था त timely सही options अना प्रोसेस जरूर का लेना चाहिदा है जी हाँ सही decision तो अनू जरूर लेना चाहिदा है कोई सवाल है doubt है जड़ा number display है जो पर call करके भी तुसे पूरी जानकारी लह सागदे हो बहुत बहुत थैंक्स गुरपरी जी कैनड़ा नो लेके कई doubts जी clarity आज जी वीडियो आज जी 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 हो落ए कारी जीisé Dieu 1,2,3,1,4,5,5,5,1,9,5,6,2,6,5,6,6,6,6,6,6,6,7,2,9,6,6,7,6,7,8,9,6,7,